सबसे पहले श्रीगन पति चर्णों में शीस जुकाते हैं गोरी ललना की पुत्ती मता की कथा सुनाते हैं हम गाथा गाते हैं कैसे मंगल मुर्ती भक्तों को पार लगाते हैं रभुजी पार लगाते हैं गोरी ललना की पुत्ती मता की कथा सुनाते हैं हम गाथा गाते हैं शीकरुड़ी दी भगवार करते सब पूरण का लो मंगल मुर्ती गाँ भक्तों ये शुब हो शाद तूं कहते श्री गणपती को बल बुद्धी के दाता क्यूं हर कोई श्री गणपती के गुण को है गाता एक दिन गणपती और कारतिक दोनों में ठन गई दोनों में श्रेष्ट है कौन ये बात थियर गई बुद्धी में कौन बड़ा है बात ये कौन बताएगा दोनों की उलजी पहली को फिर कौन सुल जाएगा ये भक अपने मुख से इनकी कथा को सुनाता भक तो सुन लो ध्यान सिगणपती जी की ये गाथा दोनों चल कर ब्रम्हा जी के पास में जाते हैं हम दोनों साथ में जाते हैं उस गोरी ललना की बुद्धी मता की कथा सुनाते हैं हम गाथा गाते हैं शीकरुण लिदी बगवाद करते सब पूरण का दो मंदल मूरतिगाद बत्तों ये शुब होशा फिर ब्रह्मा लोक में ब्रह्मा जी के दोनों पास गए किया प्रणाम चर्णों में और पूछन लग गए कार्थिक बोले मैं बड़बै बड़ी भुत्ते भी मेरे ब्रह्मा जी करो आप फैसला मत करना देरी गर्पती बोले जो बढ़ा हो भुत्धी में भी वो बढ़ा हो ब्रह्मा जी करो फैसला ऐसा कभी नहीं होता मेरी भी है ये समस्या इसका आप निदान करो बुद्धी में कौन बड़ा है इसका भी समधान करो ब्रम्हा जी विशुरू लोक का पता बताते है उन दोनों को पता बताते है गौरी ललना की बुद्धी मता की कथा सुनाते हैं हम गाथा गाते है शीकरुण लिदी भगवा करते सब पूरन का दो मंडल मूरतिना बत्तों ये शुब होशा कार्थिक और गणिश पहुँच गे श्री विश्णू के पास प्रश्न सुना श्री विश्णू ने फिर भक्तों भै उदास फिर विश्णू जी की बात सुनी के लास को जा पहुँचे शिव जी को तप में देखा मा के वो पास गए खिर अपने मन का वो सारा भेद बताया है तब पारबती जी शिव को उनका प्रश्न सुनाया है तुम दोनों मेरे पुत्र हो दोनों बुद्धी में हो बड़े परकार्तिक और गड़े से जी अपने जीत पर थे अड़े बुद्धी मता सावित करने की राह सुझाते है प्रभु जी राह सुझाते है गोरी ललना की बुद्धी मता की कथा सुनाते है हम गाथा गाते है शी करुण हिदी बगवान करते सब पूरग का दो मंदल मूरतिगा वक्तों ये शुब हो शार सबसे पहले ब्रम्हांड की जो प्रदच्छ डालाएगा बुद्धी मता में सबसे बड़ा वो ही कहलाएगा ब्रम्हांड की दोड लगाने को दोनों तयार तयारी करने दोड के दोनों महलों को चले कार्थिक मोर सवारी गड़ पति मूसक के असवार मोर और मूसक का मुकाबला जानता ये संसार कार्थिक ने भर फिर उड़ान श्रिष्टी को नापन चल दिये छोट से मूसे बैठ गड़ पती देखत ही रह गए कार्थिक जी को जाता गड़ पती सूँच में आते हैं प्रभु जी सूँच में आते हैं गोरी ललना की बुत्री मता की कथा सुनाते हैं हम गाथा गाते हैं श्री करुण दिदी बगवान करते सब पूरण का जो मंडल मूरतिदा बत्तों ये शुब होशा छोटे से मूसक श्रिष्टी को नापन पाऊंगा मैं अपने मात पिता की प्रदिक्षण साथ लगाऊंगा मेरे मात पिता से बढ़के दूजा और नहीं इनके चर्णों से बढ़के पूजा भक्तों और नहीं शिव गोरा की साथ परिक्रमा उन्हे लगाई है और मात पिता से सब आशिशे गणपति पाई है बल बुधि बिद्या में गणपति तुम जैसा नहीं है महार हे प्रखम पूज तुम्हरे चर्णों में जोके गए जहान श्री गणपति जी के चर्णों के धूलिस तिलक लगाते है प्रभु जी तिलक लगाते है गौरी ललना की वुद्धी मता की कथा सुनाते है हम गाथा गाते है शीत करुण दिदी भगवान करते सब पूरणका दो मंगल मूरतिवान वत्तों ये शुब होशा गणपति की सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे तीन लोक की सकल देवता द्वार खड़ सब अरज करे गणपति की सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे गणपति की सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे रेथी सिथी दक्षिन वाम वेराज अरवान अंद सो चवर करे अरवान अंद सो चवर करे रेथी सिथी दक्षिन वाम वेराज अरवान अंद सो चवर करे धूप दीप और लिये आरती भक्त खड़े जयकार करे गणपति की सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे गणपति की सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे गुड के मोदक भूग लगत है मुशक वाहने चड़ा करे गुड के मोदक भूग लगत है मुशक वाहने चड़ा करे सौम्य रूप को देख गणपति की विखन भाग चार दोर परे गणपति की सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे गणपति की सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन हरे भानो मास और शुक्ल चेतु थी दीने दोबारा दूर परे भानो मास और शुक्ल चेतु थी दीने दोबारा दूर परे लियो जन्म गणपति प्रभु जीने दुरगामन आनंद भरे गणपति के सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे अजपति के सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे अजपति बाचा बजाएंद्र का देव बंधू सब गान करे अजपति बाचा बजाएंद्र का देव बधू सब गान करे श्री जंकर के आनंद उपजयो नाम सुन्यों सब विखन तरे गणपति के सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे गणपति के सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे आलवी थाता बैठे यासन इंद्र अपसरा नित्य करे आलवी थाता बैठे यासन इंद्र अपसरा नित्य करे देख वेद ब्रह्मा जी जाको विखन वे नाशक नाम धरे गणपति के सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे गणपति के सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे एक दंत गज वदन वे नायक त्रीन अन्रूप अनोप धरे एक दंत गज वदन वे नायक त्रीन अन्रूप अनोप धरे पग थंबासा उदर पुष्ट है देवचंद्र माहस करे गणपति के सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे गणपति के सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे देशा अपशे चंद्र देवपा कलाहीन तत्काल करे कलाहीन तत्काल करे देशा अपशे चंद्र देवपा कलाहीन तत्काल करे कलाहीन तत्काल करे चौदाह लोक में फिर गणपति तिन लोक में राज करे गणपति के सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे गणपति के सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे उठी प्रभात जो आरती गावे ताके सिर्य शे छत्र फिरे गणपत जी की पूजा पहले करनी काम सभी नेर विखन करे गणपति के सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे गणपति के सेवा मंगल मेवा सेवा से सब विखन तरे सुनो अरजी हमारी उगणेश जी तेरे बतों की यही फरियास है तेरे क्रिपा से सफल होगी साधना मन के शब्दों का यही अनुवाद है सुनो अरजी हमारी उगणेश जी तेरे बतों की यही फरियास है तेरे क्रिपा से सफल होगी साधना मन के शब्दों का यही अनुवाद है चरण तुम्हारे आकर बैठे मान रखो मेरे देवा तुम्ही हरोगे कश्ट हमारे तुम्ही करोगे क्रिपा देवा तुम्ही करोगे क्रिपा देवा मैंने रखा प्रभूप वास है मेरे जीवन की लीला तेरे हाथ है तेरी क्रिपा से सबल होगी साधना मन के शब्दों का यही अनुवाद है सुन अरजी हमारे उगणिश जी तेरे भत्तों की यही परियाद है तेरी क्रिपा से सबल होगी साधना मन के शब्दों का यही अनुवाद है जोत तेरे चरणों में रख दी जो दिल में चलाई है इच्छा मन की पूरी कर दो तुझसे आस लगाई है कोई अरजी नहीं ये प्रभु आस है तुम पूरी करो ये प्रयास है तेरी क्रिपा से सबल होगी साधना मन के शब्दों का यही अनुवाद है सुनो अरजी हमारी उगणेश जी क्रिपार तुम्हारी सबस्थ पर रहती फिर मैं कैसे वन्चत हूँ तुम ही करो प्रभु फैसला मेरा मैं कब तक चकित रहूँ किपा तुम्हारी सब पर रहती पिर मैं कैसे वन्चत हूँ तुम ही करो प्रभु फैसला मेरा मैं कब तक चकित रहूँ सारे जग में मेरा उपहास है ये भक्त तुम्हारा दास है तेरी क्रिपा से सफल होगी साधना मन के शब्दों का यही अनुवात है सुनो अरजी हमारी उगणिश जी तेरे भक्तों की यही परियात है तेरी क्रिपा से सफल होगी साधना मन के शब्दों का यही अनुवात है अरजी म क्रिपे झारे — यही अनुवात है